फ्रेंड्स, हाल ही में भारत के आठ राज्यों में नए राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। तो आज की वीडियो में आपके लिए भारत के सभी 28 राज्यों के राज्यपाल का नाम इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात, लास्ट में मैं आपको सभी क्वेश्चन का एक बार रिवीजन भी करवाने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कर्नाटक के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत जो है फ्रेंड्स, ये कर्नाटक के नए राज्यपाल बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। फ्रेंड्स देखो, जो भी राज्य आएगा मैं साथ साथ में आपको उस राज्य की राजधानी भी बताऊंगा। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो कर्नाटक है इसकी राजधानी है बेंगलुरु, ठीक है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, गोवा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है option D P S Sreedharan Pillai. P S Sreedharan Pillai जो हैं ये गोवा के नए राज्यपाल नियुक्त हुए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है गोवा की। गोवा की राजधानी बता देता हूँ, वो है पणजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर। राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर जो हैं ये हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल बने हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की हुई है। हिमाचल प्रदेश की दो राजधानी हैं, एक है फ्रेंड्स शिमला, ठीक है, ये आपने याद रखना है, और दूसरा है दूसरा है फ्रेंड धर्मशाला। दोनों आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी मंगू भाई छगन भाई पटेल। मंगू भाई छगन भाई पटेल जो हैं ये मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है मध्य प्रदेश की, इसकी राजधानी है भोपाल, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिजोरम के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी हरिबाबू कंभमपति। हरिबाबू कंभमपति जो हैं ये मिजोरम के नए राज्यपाल बने हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है मिजोरम की। मिजोरम की राजधानी भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो मिजोरम की राजधानी है आइजोल, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, झारखंड के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए रमेश बैंस। रमेश बैंस जो हैं ये झारखंड के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। बात यहाँ पे झारखंड की हुई है। झारखंड की राजधानी है फ्रेंड्स रांची, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स साथ साथ में मैं आपको फ़ोटो भी शो कर रहा हूँ ताकि चीज़ें आपको बहुत लंबे टाइम तक याद रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिपुरा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं ये त्रिपुरा के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है त्रिपुरा की। त्रिपुरा की राजधानी भी इंपॉर्टेंट है, त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय जो हैं ये हरियाणा के नए राज्यपाल बने हैं। बात यहाँ पे फ्रेंड्स हरियाणा की हुई है। हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, असम के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए जगदीश मुखी। जगदीश मुखी जो हैं ये असम के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है असम की। असम की राजधानी भी एग्जाम में पूछी जाती है, वो है दिसपुर, ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी गणेशी लाल। गणेशी लाल जो हैं ये ओडिशा के राज्यपाल हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे ओडिशा की हुई है। ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है option C BD Mishra. BD Mishra जो हैं ये अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की हुई है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर, ये भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी विश्वभूषण हरिचंदन। विश्वभूषण हरिचंदन जो हैं ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो आंध्र प्रदेश है भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसकी तीन राजधानियां हैं। ठीक है, तीनों राजधानियां मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स एक राजधानी है विशाखापट्टनम, दूसरा है कर्नूल और तीसरा है अमरावती। ये तीन राजधानियां हैं आंध्र प्रदेश की। और नए आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, बिहार के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी फागू चौहान। फागू चौहान जो है ये बिहार के राज्यपाल हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे बिहार की हुई है। बिहार की राजधानी है पटना। फ्रेंड्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फ्रेंड्स अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है डिटेल में और आपको डिटेल वाला पीडीएफ चाहिए तो फ्रेंड्स हमारा करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है। हमारे करंट अफेयर चैनल का नाम है Current अफेयर्स बाय रवि। यहाँ पर लिख देता हूँ Current अफेयर्स बाय रवि। इस चैनल को फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, Current अफेयर्स बाय रवि को यहाँ पे फ्रेंड्स डिटेल में पढ़ाया जाता है और डिटेल वाला डेली फ्री पीडीएफ दिया जाता है। आपकी फ्रेंड्स एक और डिमांड आ रही थी कि आपको daily topic wise current affair की वीडियो भी चाहिए, तो उसके लिए फ्रेंड्स हमारा जो चैनल है वो है रवि एंड अदिति क्लासेस। इसको भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर लिख देता हूँ रवि एंड अदिति क्लासेस, इसको अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और फ्रेंड्स सबसे खास बात क्या है कि दोनों चैनल पर आपको डेली फ्री पीडीएफ दिया जाता है, ठीक है, तो वहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है हमारा, केरल के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान जो हैं ये केरल के राज्यपाल का नाम है। बात फ्रेंड्स यहाँ पे केरल की हुई है। केरल की राजधानी है फ्रेंड्स तिरुवनंतपुरम, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तिरुवनंतपुरम जो है ये केरल की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी नजमा हेपतुल्ला। नजमा हेपतुल्ला जो है ये मणिपुर के राज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स ये जो मणिपुर राज्य है इसकी राजधानी है इम्फाल, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर जो हैं ये लद्दाख जो कि भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, जिसे कि हम यूनियन टेरिटरी भी बोलते हैं, के उपराज्यपाल हैं। बात लद्दाख की हुई है, लद्दाख की दो राजधानी है फ्रेंड्स, एक है लेह और दूसरा है कारगिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। बात महाराष्ट्र की हुई है, राजधानी है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी कलराज मिश्रा। कलराज मिश्रा जो हैं ये राजस्थान के राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स यहाँ पे राजस्थान की बात हुई है, राजस्थान की राजधानी है जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक जो हैं ये मेघालय के राज्यपाल हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है मेघालय की, मेघालय की राजधानी भी एग्जाम में पूछी जाती है फ्रेंड्स, वो है शिलोंग, ठीक है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर इसका, सही आंसर है option A R N Ravi. R N Ravi जो हैं ये नागालैंड के राज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स नागालैंड की जो राजधानी है ये भी एग्जाम में कई बार पूछी गई है, तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, यहाँ पे लिख देता हूँ। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन ए गंगा प्रसाद। गंगा प्रसाद जो हैं ये सिक्किम के राज्यपाल हैं, ये आपने याद रखना है। बात यहाँ पे सिक्किम की हुई है फ्रेंड्स, सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी अनुसुईया उइके। अनुसुईया उइके जो है छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं। छत्तीसगढ़ की राजधानी है नया रायपुर, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में के बाद मैं आपको सभी क्वेश्चन का एक बार रिवीजन करवाने वाला हूं और लास्ट में पाँच क्वेश्चन का टेस्ट है, तो फ्रेंड्स टेस्ट वाला पार्ट आप जरूर अटैम्प्ट करना क्योंकि टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। और फ्रेंड्स जल्दी ना हमारी स्टैटिक gk की बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये जो रवि gk के नाम से बुक लॉन्च होगी आपकी हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। एटी टू नाइन्टी परसेंट जो क्वेश्चन होंगे डायरेक्टली आपको एग्जाम में हमारे बुक से देखने को मिल जाएंगे। मतलब फ्रेंड्स हमने बहुत मेहनत करी है, जल्दी मैं इस बुक को लॉन्च करवा दूंगा आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं। उत्तर प्रदेश की बात हुई है, लखनऊ है राजधानी। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन बी तमिलिसाई सुंदरराजन। तमिलिसाई सुंदरराजन तेलंगाना की राज्यपाल हैं। बात तेलंगाना की हुई है फ्रेंड्स, राजधानी है हैदराबाद।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, उत्तराखंड के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका option B Baby Rani Maurya. Baby Rani Maurya Uttarakhand के राज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स अगर बात करें उत्तराखंड की, उत्तराखंड भारत का ऐसा राज्य है जिसकी दो राजधानियां हैं, ठीक है। तो एक राजधानी है फ्रेंड देहरादून, और हाल ही में ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई है उत्तराखंड की जिसका नाम है गैरसैंण, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है, देहरादून और गैरसैंण। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन डी बनवारी लाल पुरोहित। बनवारी लाल पुरोहित तमिलनाडु के राज्यपाल हैं। बात तमिलनाडु की हुई है, राजधानी है चेन्नई। अगला क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जगदीप धनखड़ पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं। बात फ्रेंड्स यहाँ पे पश्चिम बंगाल की हुई है, राजधानी है कोलकाता। कोलकाता राजधानी है पश्चिम बंगाल की। अगला क्वेश्चन है, पंजाब के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। विजेंद्र पाल सिंह बदनौर जो हैं ये पंजाब के राज्यपाल हैं। बात पंजाब की हुई है फ्रेंड्स, राजधानी है चंडीगढ़। अगला क्वेश्चन है, गुजरात के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन सी आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत गुजरात के राज्यपाल हैं। बात गुजरात की हुई है, राजधानी है गांधीनगर, यह आपने याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा, पुडुचेरी के उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? सही आंसर है इसका तमिलिसाई सौंदरराजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के उपराज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? आंसर है अनिल बैजल। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है इसका देवेंद्र कुमार जोशी। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है मनोज सिन्हा। लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है राधा कृष्ण माथुर। चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है VP Singh Badnore. Next question, Dadra और नगर हवेली और दमन और दीव के प्रशासक का क्या नाम है? प्रफुल्ल पटेल। लक्षद्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है प्रफुल्ल पटेल। फ्रेंड्स मैंने आपको ये सैंतीस क्वेश्चन करवाए, ठीक है, डिटेल में। अब फ्रेंड्स इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं अब फटाफट से मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ। और रिवीजन करने से पहले मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स कि हमारा जो current affairs by Ravi channel है, ठीक है, करंट अफेयर्स बाय रवि, इसको आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो एक और चैनल हमारा रवि एंड अदिति क्लासेस, इसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, रवि एंड अदिति क्लासेस। तो चलिए फ्रेंड्स हम स्टार्ट कर लेते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, कर्नाटक के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है थावरचंद गहलोत। अगला क्वेश्चन है हमारा रिवीजन का, गोवा के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है पी एस श्रीधरन पिल्लई।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है मंगू भाई छगन भाई पटेल। मिजोरम के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है Hari Babu Kambhampati. Next question revision का, झारखंड के राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है रमेश बैंस, नए राज्यपाल बने हैं। त्रिपुरा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है सत्यदेव नारायण आर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है Bandaru Dattatreya. Next question revision का, असम के नए राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है जगदीश मुखी। ओडिशा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? सही आंसर है गणेशी लाल। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है तो हमारा करंट अफेयर का चैनल है जिसमें डेली करंट अफेयर पढ़ाया जाता है और डिटेल वाला पीडीएफ भी दिया जाता है। हमारे चैनल का नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि। इसको फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपने daily topic wise current affair पढ़ना है तो उसके लिए फ्रेंड्स हमारे, हमारा नया चैनल है जिसका नाम है रवि एंड अदिति क्लासेस। इस चैनल को भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अगला क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है बी डी मिश्रा। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है विश्वभूषण हरिचंदन। बिहार के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है फागू चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है नजमा हेपतुल्ला। अगला क्वेश्चन है, लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है राधा कृष्ण माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है भगत सिंह कोश्यारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है कलराज मिश्रा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मेघालय के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागालैंड के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है R N Ravi. Next question, Sikkim के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है गंगा प्रसाद। अगला क्वेश्चन है हमारा, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है अनुसुईया उइके। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेलंगाना के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है Tamilisai Soundararajan. Next question revision का, उत्तराखंड के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है बेबी रानी मौर्य। और फ्रेंड्स लास्ट में आपके लिए पांच क्वेश्चन का टेस्ट भी है, तो टेस्ट वाला पार्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना, इस टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। और फ्रेंड्स जल्दी ना हमारी स्टैटिक gk की बुक भी लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये जो रवि gk के नाम से फ्रेंड्स ये बुक लॉन्च होगी, आपके हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। एटी टू नाइन्टी परसेंट जो क्वेश्चन होंगे डायरेक्ट स्टैटिक gk के हमारी बुक से आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है बनवारी लाल पुरोहित।
पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है जगदीप धनखड़। पंजाब के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। गुजरात के राज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है आचार्य देवव्रत। अगला क्वेश्चन है हमारा, पुडुचेरी के उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? आंसर है तमिलिसाई सौंदरराजन। दिल्ली के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है अनिल बैजल। अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है देवेंद्र कुमार जोशी। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है मनोज सिन्हा। लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? आंसर है श्री राधा कृष्ण माथुर। चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है VP Singh Badnore. Next question, Dadra और नगर हवेली और दमन और दीव के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है श्री प्रफुल्ल पटेल। आखिरी क्वेश्चन करते हैं हम रिवीजन का। लक्षद्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर है श्री प्रफुल्ल पटेल। फ्रेंड्स मैंने आपको ये सैंतीस क्वेश्चन करवाए, ठीक है, डिटेल में। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपको सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद हो जाएं। और फ्रेंड्स अब मैंने आपके लिए पाँच क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं टेस्ट। और फ्रेंड्स आपने अपना आंसर कमेंट करके बताना है। और फ्रेंड्स आपने जो आंसर्स लिखना है वो इकट्ठे लिखना है कि एक पहले का आंसर क्या है, दूसरे का क्या है, तीसरे का क्या है, चौथे का क्या है, पांचवें का क्या है। शुरू करते हैं टेस्ट पहले क्वेश्चन से। कर्नाटक के नए राज्यपाल का क्या नाम है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, गोवा के नए राज्यपाल का क्या नाम है? फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए आप वीडियो को पॉज करके टाइम ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। मध्य प्रदेश के नए राज्यपाल का क्या नाम है? मिजोरम के नए राज्यपाल का क्या नाम है? फ्रेंड्स मैंने आपको ये उनतीस को फ्रेंड्स मैंने आपको ये सैंतीस क्वेश्चन करवाए, उसके बाद सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। लास्ट में मैंने पांच क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर भी ज़रूर करिएगा। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि हमारे दो चैनल हैं, डेली करंट अफेयर अगर आपने पढ़ना है डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है और हर दिन वीडियो आती है सुबह चार बजे। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल का नाम है Current अफेयर्स बाय रवि। आपको यूट्यूब पर जाके सर्च करना है Current अफेयर्स बाय रवि। वैसे मैं लिंक डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और एक और चैनल है जहाँ पे डेली स्टैटिक gk की we-, daily टॉपिक wise current affair की वीडियो आती है, ठीक है। उसमें भी डेली पीडीएफ आपको दिया जाएगा। उसका नाम है friends Ravi and Aditi classes, ठीक है, रवि एंड अदिति क्लासेस। वहाँ पे फ्रेंड्स जो भी वीडियो आपको मिलेगी ना, जैसे ये वाली वीडियो भी वहाँ पे आई है, तो वहाँ पे आपको सब फ्रेंड्स पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और ये चैनल आपके लिए और ये वाला चैनल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेगा, ठीक है। हमारा फ्रेंड्स वेबसाइट भी है, जैसे कभी फ्री टाइम में आपको वीडियो नहीं देखना होता, आपने बस पढ़ना होता है, तो फ्रेंड्स आप हमारे वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। आप गूगल पे या किसी भी ब्राउज़र पे जाके सर्च करना है आपको Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com, ठीक है। ये हमारा वेबसाइट है, यहाँ पे जाके फ्रेंड्स आप स्टैटिक gk पढ़िए, करंट अफेयर पढ़िए, मतलब बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज गेन होने वाली है हमारे वेबसाइट से, ठीक है फ्रेंड्स। और जल्दी हमारी बुक भी लॉन्च हो जाएगी, हर एग्जाम के लिए बुक बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है, जल्दी मैं इस बुक को लॉन्च करवा दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.